I don't have words to express my feelings का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। I don't have words मतलब कि मेरे पास शब्द नहीं है। टू एक्सप्रेस मतलब कि व्यक्त करने के लिए या बताने के लिए या ज़ाहिर करने के लिए, और माई फीलिंग्स मतलब कि मेरी भावनाओं को। तो जब कोई ये कहना चाहता है कि मेरे दिल में क्या है या मेरे मन में क्या है या मैं क्या अनुभव कर रहा हूँ, क्या फील कर रहा हूँ, वो सब बताने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है। यानी सामने वाला कहना चाहता है कि मैं जो फील कर रहा हूँ, जो मुझे महसूस हो रहा है, उसको बताने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है, मुझे शब्द नहीं मिल रहे हैं कि मैं ये किन शब्दों में या किस तरीके से आपको बताऊं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।